सब्सक्राइब कीजिए MD Kitchen चैनल को और बेल आइकोन को द्यदवाइए लेटेस रेसिपी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए मैं मनिशा दलल MD Kitchen चैनल में आपका स्वागत कर रहे हैं आज हम बना रहे हैं गुजरत की फेहमर्स से उसल उसके लिए हमें पहले चाहिए 1500 ग्राम सफेद वाटाना उबला हुआ एक बावल ओनियन पेस्ट एक बावल टमाटर पेस्ट एक चमच सक्कर एक चमच नमक चार बड़े चमच तेल लसून अधरक मिर्च की पेस्ट हर कटा हुआ हरा धन्या कड़ी पत्ता सेव गार्निस के ल लेमन और पानी दो बड़े गलास पानी हमारे रूटीन मसाले हल्दी लाल मिर्च घरम मसाला धन्या पावडर हें राई जीरा चले सुरू करते हैं सेवसल बनाना चले सुरू करते हैं सेवसल बनाना सबसे पहले पैन में एक चमच तेल डालिए बड़ा चमच तेल गरम होते ही थोड़ी सी सरसो डालिए थोड़ा सा जीरा थोड़ी सी हींग डालिए हमारी राय और जीरा होने आये गेस के आज दीमी कर दिजिए स्लो कर दिजिए और हमारा जो उसल है और हम उसमें डाल देते हैं जो हमने वटा ने बॉयल कलके रखे हैं और हमें इसमें डालना हैं उसमें थोड़ा सा हमें नमक डाल देना हैं नमक डालते समय थोड़ा ध्यान रख लिजिए कि उसके लिए हमें उसल के लिए एक ग्रेवी जो एक करी बनानी है उसमें भी हम नमक डालेंगे तो ए थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा नमक डाल लिजिए अब हम ए उसल के मिक्स्चर को दूसरी गैस पर रख देंगे और ग्रेवी बनाना शुरू करेंगे हमें उसे धीरी आज पर रखना है दूसरी बाजू हमें उसकी करी बनानी है इसके लिए सबसे पहले चार बड़े चम्मज ए जो उसल है उसमें ज्यादा तर तेल पड़ता है तो भी हम थोड़ा कम तेल डालके थोड़ा बनाएंगे चार बड़े चम्मज तेल लीजिए तेल होते ही उसमें सर्सो के दाने डालिए सर्सो अपने हो थोड़ा सा जीरा डालिए हमने आगे भी थोड़ा जीरा और डाला है तो थोड़ा ध्यान रखके डाले थोड़ा हिंग होते ही हमारी गेस की आच्ट लो कर देनी है और ओनियन पेस्ट जो हमने बनाई थी और डालनी है ओनियन पेस्ट थोड़ा सा उसकर कलर आजाए आज ब्राउन उससे हमको उसे हिलाना है यह जो से तैव सल हम बना रहे है जो गुझारत में भॉत फेमर्स हें स्ट फूड है गुजरत का जो बहरोडा से ज्याधाथ तर खाया जाता है गुझारत का फेमर से तैवसल है ओनियन पेस्ट डालने के बाद हम टमाटर पेस्ट डालेंगे उसे थोड़ा ही लाएंगे अभी गैस हम गैस की आँच हम जड़ा फास्ट रखेंगे जिससे हमारी ओनियन पेस्ट टमाटर पेस्ट पकने लेगे थोड़ा सा नमक डालेंगे नमक डालते समय ध्यान रखिए क्योंकि हमने पहले उसल में भी नमक डाला है हमारी आस्ट लो कर देनी है गैस की नमक डालके जो हमने हरी पेस्ट बनाई थी अरी पेस्ट लसून अद्रक और मिर्चकी हमारे स्वाधन उसार हम इसमें तिखा पन डाल सकते हैं अब ज़्यादा तिखा खाये तो दो चमच भी डाल सकते हैं पर हम मीडियम बना रहे हैं ज्यादा तीखा खाने से ना खांपा इसलिए हम तिखा नहीं ज़्यादा बना रहे हैं यह हमारी पेस्ट धीरे धीरे कलर बदल रही है अभी गैस की आज हम स्लो कर देंगे श्लो आज करते ही हम हमारे जो रूटीन मसाले हैं वो डालेंगे सबसे पहले आधा चमच हल्दी यह रेसीपी में सबसे ज़्यादा लाल मिर्च पड़ती है जो हम दो चमच डालेंगे आप कास्मीरी मिर्च ले सकते हैं आधा चमच गरम मसाला लेंगे एक बड़ा चमच धनिया पावडर यह सब मसाले हमें भूनने हैं जब तक हमारा मसाला भून ले आप देख रहे हैं यह दीरे-दीरे हमारा मसाला कलर छोड़ रहा है आप चाहे तो इसमें और भी मिर्च डाल सकते हैं कटी हुई हरी मिर्च डाल सकते हैं यह बनाने में आसान है और खाने में सबसे स्वादिस्ट और गुजरत का स्ट्रेट फूड है पांच मिनिट के बाद हमारी ग्रेवी पॉक जाएगी आप देखी रहे हैं जैसे हमारा तेल अलग हो रहा है ग्रेवी से हमारी गैस की आच थोड़ी स्लो रखनी है इसमें हमको थोड़ा थोड़ा जो हमने पानी लिया है और थोड़ा थोड़ा डालना है पानी डालते ही गैस के आच फास्ट रखेंगे हम और दीरे-दीरे हलाते हुए यह जो ग्रेवी है थोड़ी हम हमें पतली रखनी है क्योंकि इसे हम पाउं के साथ सर्व करेंगे जो हमें खाने में आसानी होगी आपको घाड़ी पसंद है तो आप घाड़ी रख सकते हैं पर ज्यादा तर यह स्ट्रीट फूड है जो इसमें पतली ही ग्रेवी होती है दीरे दीरे हलाते रहिए जो तेल है उपर आ रहा है गैस अपना फास ही रखिए इसमें थोड़ा सा कड़ी पत्ता डालना है जो हमें ज्यादा तर टेस्ट और कलर भी देगा एक चमच हमको सक्कर डालनी है सक्कर डालने से यह जो लाल कलर है वो अच्छा दिखेगा और टेस्ट में भी अच्छा लगेगा एक तीखा पन मिठा पन टेस्ट आहेगा क्योंकि ये गुजरत की जो रेसिपी है तो उसमें सक्कर डाली जाती है आप चाहे तो न डाले मैं इसमें एक चमज सक्कर डाल रही हूं इससे मं मुणकों आप चाहे तो और पतली कर सकते हैं ग्रेवी आपके टेस्ट अनुसार आप बदल सकते हैं अब आधा शवरा धनिया डालेंगे ग्रेवी में अब एक गेज की आज हम स्लो करेंगे और जो हमने पहले ही सफेद वर्टा ने रखे थे वो थोड़े उसमें डाल देंगे हम सब जैसे हमने जो उबले हुए वटा ने इसमें डाले थे आप उसको हीला ये आप देखिए कि आपको कैसी पतली ग्रेवी चाहिए इस तरह के चाहिए तो आप पानी मज डालिये चाहिए तो आप उसमें अभी थोड़ा सा घरम पानी करके डाल सकते हैं ये ग्रेवी पतली ही होती है उसको पाउं के साथ सर्व करा किया जाता है और सेव के साथ तो उसे पतला ही रखा जाता है हमारा उसल तयार है सर्व करने के लिए अब हमारा से उसल सर्व करने के लिए तैयार है दो मिनिट के बाद आप देखेंगे यह हमारा उसल तैयार है सर्व करने के लिए हम उसे पाउं के साथ सेव और उसके उपर थोड़ा सा धनिया डालेंगे थोड़ी सेव डालेंगे क्योंकि यह हमारा सेव उसल है तो सेव तो उसमें थोड़ी डालेंगे थोड़ा सा धनिया और ऐसे ही हम इसे हम से उसल sauv करेंगे उसको पाओं के साथ और सलाट के साथ sauv करेंगे तो आपको रेसिपी मईत पसंद ना बुरैं अगली रेसिपे के लिए अमडी कीचन चेनल को सबस्सक्राइब करना ना बुरैं